Subscribe करें Warsia Urdu Medium Channel को और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा सबक नंबर तीन का ये सभी सवाल जवाब को हम मुकम्मल करेंगे। इसमें ये हमारा पार्ट टू है। तो चलते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। तो बच्चों, यहाँ पर हम सबक नंबर तीन Urdu का यहाँ सवाल जवाब हल करेंगे। ये हमारा पार्ट टू है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबक का बगौर मुताला कीजिए और दी हुई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। तो पहला है, बाबा को घर पर किसी की आमद का पता चल जाने की वजह लिखिए। दूसरा, माया के मक्खन जमा करने का तरीका बयान कीजिए। तीसरा, सबक में मज़कूर रिश्तों और रिश्तेदारों के नाम लिखिए। चौथा, माया के भाई के घर आने की वजह बयान कीजिए। पांचवा, राखी बंधन पर भाई बहनों के दरमियान कौल व करार को कलमबंद कीजिए। छठा, समाज माया को अच्छे कपड़े पहनने और हंसने मुस्कुराने से रोकता था, सबब तहरीर कीजिए। सातवां, भोला की समझ में न आने वाली बात बयान कीजिए। आठवां, भोला के कभी बाबा का और कभी माता का भोला होने की वजाहत कीजिए। नौ, बाबा का भोला को रात और दिन में कहानी न सुनाने का सबब लिखिए। और दसवां सवाल, सबक के पैगाम को मुख्तसर अपने लफ्ज़ों में बयान कीजिए। तो ये सभी सवाल यहाँ पर हमने पढ़ दिए हैं और चलिए हम इसे बारी बारी से इसके जवाबात देखते हैं। ये पहला है इसका, यहाँ पे बाबा ने देखा कि उसकी बहू माया पत्थर के कूजे में मक्खन जमा कर रही है। छाछ की खटास को कम करने के लिए माया ने मक्खन को कुएं के साफ पानी से कई बार धोया था। इसी तरह चाव से मक्खन जमा करने से बाबा ने अंदाज़ा लगाया कि माया का कोई अजीज़ आने वाला है। वक्तन माया का भाई आने वाला था क्योंकि दो दिन बाद राखी का त्यौहार था। सवाल दो, माया मक्खन को पत्थर के एक कूजे में रखा करती थी। छाछ की खटास को दूर करने के लिए वो कूजे में रखे हुए मक्खन को कुएं के साफ पानी से कई बार धोती थी। सवाल तीसरा, भोले के रिश्तेदार, तो दादा, माँ, मामू और बहन। यहाँ देखिए, इक्तिबास में दर्ज ज़ैल रिश्तों का जिक्र आया है और रिश्तेदारों के नाम भी हस्ब ज़ैल हैं। तो पहला है माँ यानी माया, दूसरा बेटा यानी भोला, तीसरा बेटी यानी नन्ही, चौथा दादा यानी खुसुर। खुसुरी जो है रावी भी है जिसका नाम नहीं दिया है, अलबत्ता भोला उन्हें बाबा कहता है। और यहाँ पर मामू जो है पांचवे पे वो भाई है, भोला का मामू जो माया का भाई है। चौथा सवाल का जवाब, राखी का त्यौहार था। इस त्यौहार पर बहनें भाइयों के यहाँ जाकर उन्हें राखी बांधती हैं। चूँकि मा, माया जो है बेवा है और घर में बच्चों के अलावा उसके बूढ़े खुसुर हैं, इसीलिए वो अपने वो अपने भाई के यहाँ जा नहीं पाती। इसी वजह से माया का भाई अपनी बहन को भान और भांजे से मिलने के लिए खुद ही आ जाया करता था और राखी बंधवा लिया करता था। पांचवा सवाल, राखी के त्योहार पर बहन भाई को राखी बाँध कर अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाती है और भाई अपनी बहन को यकीन दिलाता है कि यानी कॉल देता है कि जब तक इसका भाई ज़िंदा है उसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी अपने कंधों पर लेता है। छठा सवाल का जवाब, हिंदू धर्म के मुताबिक बेवा को अच्छे कपड़े पहनने और हंसने मुस्कुराने की इजाज़त नहीं है। वो खुशी की तकरीबात में शरीक नहीं हो सकती। चूँकि माया बेवा थी, इसलिए समाज उसे अच्छे कपड़े पहनने और हंसने मुस्कुराने से रोकता था। सातवां सवाल का जवाब, भोला की समझ में ये बात नहीं आ रही थी कि एक ही शख्स किस तरह एक ही वक्त में किसी का भाई और किसी का मामू हो सकता है। वो तो यही समझता है कि इसके मामू जान इसके बाबा जी यानी दादा के भी मामू जी हैं। आठवां सवाल का जवाब, दिन को कहानी सुनाने से मुसाफिर रास्ता भूल जाते हैं, इस बात पर अपनी राय दीजिए। तो जवाब है, पुराने लोगों का ये ख्याल है कि दिन में बच्चों को कहानी सुनाएँ तो मुसाफिर रास्ता भूल जाते हैं। इस बात की हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है और ना ही इसकी कोई साइंसी तवज्जो की जा सकती है। पुराने लोग बहुत सारी तवज्जोहात तोहमात का शिकार थे, ये भी इनमें से एक है। इस बयान को संजीदगी से नहीं लेना चाहिए। मेरी राय है कि इस पर यकीन ना किया जाए और ना ही ऐसी बातें बच्चों के सामने कही जाएँ। यहाँ पे देखिए, बाबा ने थकान की वजह से कहानी नहीं सुनाई तो भोला रूठ गया। उसने कहा, भोला बाबा जी का नहीं, और बाबा जी ने उसे मिठाई के लालच देकर मना लिया। यहाँ पर देखिए, भोला जब बाबा जी से नाराज होता तो कहता कि मैं तुम्हारा भोला नहीं बाबा, मैं माता जी का भोला हूँ। जब बाबा जी से उसे कोई लालच देते या उसकी नाराजगी के सबब को दूर कर देते तो वो झट से बाबा जी का भोला बन जाता। मिसाल के तौर पर जब रात में बाबा जी ने भोला को कहानी नहीं सुनाई तो उसने रूठते हुए कहा, मैं तुम्हारा भोला नहीं बाबा। जब सुबह को बाबा जी ने उसे मिठाई का लालच दिया तो वो फौरन बाबा जी का भोला बन गया। बाबा को उस दिन दोपहर को अपने घर से छह मील दूर अपने खेतों में ही हल पहुँचाने के लिए जाना पड़ा था। इस वजह से बाबा बहुत ज्यादा थक गए थे। थकान की वजह से रात को बाबा बिस्तर पर लेटते ही ऊँघने लगे। यही वक्त भोला को कहानी सुनाने का था, जिससे ही मामा माँ ने बाबा को दूध दिया। भोला बाबा के पेट पर चढ़ गया और कहानी सुनाने की फरमाइश की। तब बाबा ने थकान की वजह से भोला को कहानी सुनाने से इनकार कर दिया।
सबक के पैगाम को मुख्तसर अपने लफ्ज़ों में बयान कीजिए। तो जवाब, इस अफसाने के ज़रिए अफसाना निगार ने ये पैगाम दिया है कि इंसान की ज़िंदगी में रिश्तों की बड़ी अहमियत और ज़रूरत है। रिश्तों के बग़ैर जीने और ज़िंदगी गुजारने का तसव्वुर करना भी मुश्किल है। इसलिए पुरसुकून और खुशगवार ज़िंदगी के लिए खुलूस, मोहब्बत और अपनाइत पर मबनी रिश्तों का एहतराम और तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। मज़ीद ये कि जब मोहब्बत और अपनाइत के ताने बाने से बने हुए ये रिश्ते मज़बूत और मुस्तहकिम होते हैं तो ज़िंदगी की मानवीयत बढ़ जाती है और जीने का लुत्फ़ दुगना हो जाता है। अफसाना निगार ने इन, इस अफसाने में रिश्तों की इसी अज़मत और तकद्दुस का उजागर किया है। मौजूदा मशीनी दौर में इंसानी फ़िक्र व सोच पर मादियत का गलबा है, एहसास मुरव्वत नापेद है, तोता चश्मी आम है, रिश्तों का तकद्दुस पामाल है। ऐसे में अफसाना निगार का ये पैगाम इंसानियत की बका के लिए किस कदर बेश बहा हो सकता है, इसका फ़ैसला हमें खुद करना है। सबक के हवाले से ज़ैल का शबकी खाका मुकम्मल कीजिए। तो यहाँ मामू की आमद पर भोला की तौक़ियात, मतलब मामू के आने की खुशी में भोला ने क्या क्या सोच रखा है कि वो मेरे लिए क्या क्या लाएँगे। तो मामू की आमद पर भोला की तौक़ियात पे अगन बोट लाएँगे, यानी आग से चलने वाली बोट, मिठाई लाएँगे और मकई के भुट्टे का। और यहाँ माया और बाबा के लिए भोले की अहमियत क्या थी? तो भोला अंधेरे का घर का उजाला था, वो इसके आस पर इतराते थे। घर में उसी के दम से ज़िंदगी थी, वो उनके आंखों की बेनाई और जिस्म की तवानाई थी। सबक से मुफर्रिद, मुरक्कब और मखलूत जुमलों की दो दो मिसालें लिखिए। तो सबक से इसम जमा तलाश करके लिखिए। तीसरा है दर्ज ज़ैल नुकात के तहत बयान के इस्तेहसानी सरगर्मियों को मुकम्मल कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, ये जो इस्तेहसानी सरगर्मियाँ हैं इसमें दो सवाल हैं कि बयान का मतलब आपकी राय, और फिर ये जो है सवाल दो हैं, तो इसको हम बारी बारी से इसके जवाब देखते हैं। पहला देखिए, मुफर्रिद, मुरक्कब और मखलूत जुमलों की दो दो मिसालें लिखिए। तो मुफर्रिद जुमले पहला पहला है वो दीवानों की तरह चीखें मार रही थी। मुफर्रिद जुमले क्या होते हैं, जिसमें एक तो मुब्तदा होता है और दूसरा उसका खबर होती है। तो वो जो है यहाँ पर ये जो है ये हाँ वो जो है दीवानों की तरह चीख रही थी, यानी वो है ये मुब्तदा और दीवानों की तरह चीखना जो है खबर है। तो एक लम्हे के लिए मैं, अब यहाँ मैं जो है वो मुब्तदा है और बाकी का जो है जुमला वो खबर है, क्योंकि एक लम्हे के लिए वो भोले को भी भूल गया। अब मुरक्कब जुमले में क्या होता है, माया बेवा थी और समाज उसे अच्छे कपड़े पहनने और और लग गया यानी एक बात में दूसरी बात भी बताई जा रही है। जैसे माया बेवा थी, ये हमें पता चल गया। और समाज उससे अच्छे कपड़े पहनने और खुशी की बात में हिस्सा लेने से भी रोकता था। तो इसमें देखिए एक ही, एक जुमले में तीन बातें हमें पता चल गई। अब यहाँ पे उसका दूसरा देखिए, मैंने माया को सोचा, सो जाने के लिए कहा और भोले को अपने पास लिटा लिया। देखिए एक जुमले में दो बात। अब मखलूत जुमला क्या होता है? ये तो भोला ही जानता होगा कि उसने दोपहर के आने का कितना इंतज़ार किया। यानी आमने सामने बात नहीं हो रही है, किसी की, किसी के बारे में हमारी सोच, हम अपने आप से ही बात कर रहे हैं पर दूसरे के बारे में। अब जैसे ये तो भोला ही जानता होगा कि उसने दोपहर के आने का कितना इंतज़ार किया होगा, और भोला भी जानता था कि मैंने उसके ऐसी बात कभी बर्दाश्त नहीं की। ये मखलूत जुमले यहाँ पे मुकम्मल हुए। अब यहाँ पे देखिए सबक से इसमें जमा तलाश करके लिखिए, तो इसमें जमा यहाँ पर दो है, पहला है समाज और दूसरा है मेला। अब यहाँ पे जेल के अल्फाज के लग़वी तरतीब में लिखिए, तो यहाँ पर देखिए अल्फाज दिए हैं अलालत, तंदुरुस्त, असमत और ख़ूबसूरत। इसको जवाब देखिए लग़वी तरतीब में कैसे करेंगे, तो पहला रखेंगे तंदुरुस्त, दूसरा खूबसूरत, तीसरा असमत और चौथा अलालत। अब यहाँ पे छठा देखिए, दर्ज ज़ैल जुमलों में ख़त कशीदा अल्फाज की जगह मुहावरे इस्तेमाल कीजिए। अब मुहावरे यहाँ पर ये ख़त कशीदा है, ज़िद करने लगी, मामला ख़त्म कर दिया। तो यहाँ पे देखिए जवाब में, मेले में गुड्डे गुड़िया देखकर मुन्नी उन्हें लेने के लिए सर हो गई। सर होना यानी जिद करने लगी। अब किसान ने महाजन को रुपए देकर अपने कर्ज का किस्सा पाक कर दिया, यानी मामला ख़त्म कर दिया। दर्ज ज़ैल नुकात के तहत नीचे दिए हुए बयान की इस्तिहसानी सरगर्मी को मुकम्मल कीजिए। मैंने दुआएं की, मन्नतें मानी कि भोला मिल जाए, वही हमारे अंधेरे घर का उजाला था। इसी के दम से मैं और माया जीते थे, उसी की आस से हम उड़े फिरते थे। वही हमारी आंखों की बिनाई, वही हमारे जिस्म की तवानाई था, उसके बगैर हम कुछ न थे। तो नुकात में देखिए बयान का मतलब ज़ाती राय, तो अपनी ज़ाती राय में बयान का मतलब है रात में किसी वक्त बाबा की आँख खुली तो उन्होंने देखा कि बत्ती गायब है और भोला भी अपने बिस्तर पर नहीं है। तब बाबा और माया ने मिलकर घर का कोना कोना छान मारा, लेकिन भोला नहीं मिला। माया दीवानों की तरह चीखने मारने लगी। मामा बाबा ने भी दिल ही दिल में हजारों दुआएं मांगी। भोला के मिलने के लिए उन्होंने मन्नतें भी मानी। भोला के अब्बा गुजर गए थे, अब भोला ही उस घर का उजाला था। इसी के सहारे बाबा और माया दोनों जिंदा थे। भोला को देखकर वो लोग जीते थे, इसी की उम्मीद पर वो इतराते थे। भोला बाबा और माया की आंखों की रोशनी था और उसी की वजह से वो बाबा अपने जिस्म में ताकत महसूस करते थे। भोला के बगैर वो जिंदगी की तसव्वुर नहीं कर सकते थे। उन्हें भोला से उम्मीद थी कि वो उनके बुढ़ापे का सहारा बनेगा। अब अपनी ज़ाती राय, माया बेवा थी, शोहर का सहारा ख़त्म हो गया था, बाबा की वजह से घर चल रहा था, लेकिन वो भी कब तक रहेंगे? ऐसी सूरत में भोला ही माया के मुस्तकबिल का सहारा था। बाबा अपने बेटे को खो चुके थे, भोला उनके बेटे की निशानी था। बाबा उसमें अपने बेटे को देखते थे, उसे देखकर उन्हें एक तरह का इत्मीनान और खुशी होती थी। वो उनकी आंखों की रोशनी और जिस्म की ताकत था। इसी वजह से भोला के गायब होने से उनके आंखों के सामने अंधेरा छा गया। दर्ज ज़ैल नुकात के तहत बयान की इस्तिहसानी सरगर्मी मुकम्मल कीजिए। बाबा जी ने आज दोपहर के वक्त मुझे कहानी सुनाई थी और कहा था कि दिन के वक्त कहानी सुनाने से मुसाफिर रास्ता भूल जाते हैं। तुम देर तक ना आए तो मैंने यही जाना कि तुम रास्ता भूल गए हो गए और बाबा ने कहा था कि अगर कोई मुसाफिर रास्ता भूल गया तो तुम जिम्मेदार होगे। नुकात। बयान का सबब, भोला का भोलापन आपका तासुर। जवाब, मामू रात के वक्त परसपुर से आने वाले सड़क पर भोला को बत्ती पकड़े हुए और कांटों में उलझे हुए देखकर हैरान रह गए। उन्होंने भोला से इस वक्त वहां आने का सबब पूछा तो जवाब में भोले ने ये बयान दिया, दरअसल मामू देर तक ना आए तो भोला यही समझा कि उसने जिद करके बाबा से दिन में कहानी सुनी थी और उसी वजह से मामू रास्ता भटक गए होंगे, क्योंकि बाबा ने उसे बताया था कि दिन में कहानी सुनाने से मुसाफिर रास्ता भटक जाते हैं। इसी बात का जहन में रख कर वो मामू की तलाश में निकल पड़ा था कि मामू कहीं मिल जाएं तो वो उसकी उनकी रहनुमाई कर सके। उसे अंदाज़ा नहीं था कि बाबा उसे टालने के लिए ये बात कही, कही थी। उसे बाबा की बात पर पूरा यकीन था। उससे उसका भोलापन जाहिर होता है। बच्चे वाकई बड़े मासूम और भोले होते हैं। वो दुनिया की जाल व फरेब से वाकिफ़ नहीं होते, बल्कि उनसे सबसे दूर रहते हैं। वो खुद सच्चा बोलते हैं और दूसरों की बातों को भी सच जानते हैं। काश बच्चों की मासूमियत कभी ख़त्म ना हो, बल्कि बड़े होने पर भी ये मासूमियत बाकी रहे। अगर ऐसा हो जाए तो दुनिया संवर जाएगी। आप अपने मामू या किसी रिश्तेदार की आमद से जो तवक्कुआत रखते हैं उनका वेब खाके की मदद से इजहार कीजिए। तो बच्चों, ये वाला जो सवाल है ये आपको खुद करना है, ये आपको बताना है कि आपका कोई रिश्तेदार या कोई मामू जान अगर आपके लिए घर आने वाले हैं तो आप इंतज़ार करते हैं ना कि वो आपके लिए क्या लाए, तो आपके लिए जो जो वो लाने वाले हैं उसे आप एक खाके की सूरत में बनाकर खुद से बना के उसे जवाब तैयार करिए। दूसरा है, भोला वाकई भोला था, मुख्तसर अपनी इस्तिस्तानी राय दीजिए।
तीसरा है कि अपने स्कूल से अपने इलाके के पुलिस स्टेशन का फासला लिखिए। तो ये जो है आपके घर से पुलिस स्टेशन कितना दूर है, ये आप किसी से भी पूछिए और ये आपके सवाल का जवाब खुद बनाइए। और यहाँ चौथा है, सबक से कम अज़ कम आठ मुहावरे तलाश करके लिखिए और उन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। और पांचवा है कि जुमले की दर्ज ज़ैल इकसाम सबक से तलाश करके लिखिए, जैसे बयानिया, इस्तिफ़हामिया और फ़जाइया। तो चलिए देखते हैं जवाब। भोला वाकई भोला था। भोला वाकई भोला था, इसे अपने बाबा की बातों पर पूरा यकीन था। उसने जब इस इस दिन के वक्त कहानी सुनने की जिद की तो बाबा अपनी मसरूफियत की वजह से टाल गए थे। इत्तेफाकन उन्हें थोड़ा वक्त मिल गया तो वो कहानी सुनाने पर आमादा हो गए। लेकिन कहानी सुनाने से पहले बाबा ने कह दिया कि दिन में कहानी सुनाने से मुसाफिर रास्ता भूल जाते। उस दिन भोला की मामू आने वाले थे। आमतौर पर वो शाम होने से पहले आ जाया करते थे, लेकिन उस दिन रात हो जाने पर भी मामू नहीं आए तो उसने समझा कि दिन में कहानी सुनने की वजह से उसके मामू रास्ता भूल गए होंगे। बाबा ने ये भी कहा था कि अगर कोई मुसाफिर रास्ता भूल गया तो भोला जिम्मेदार होगा। इसीलिए वो मामू की, मामू को रास्ता दिखाने के लिए आधी रात के वक्त बत्ती लेकर घर के बाहर से निकल पड़ा। इस वाकये से पता चलता है कि भोला वाकई सीधा, सादा और बहुत ही भोला था। वो बाबा के टालने के बहाने को समझ नहीं सका। बच्चे वाकई बड़ों पर बहुत भरोसा करते हैं। सबक से कम अज कम आठ मुहावरे तलाश करके लिखिए और उन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ मुहावरे देखिए, ये आठ दिए हुए हैं। तो हम जवाब के साथ इसे देखते हैं कि पहला, कमर तोड़ना। जवान बेटे की मौत बूढ़े बाप की कमर तोड़ देती है। दूसरा, दिया सलाई दिखाना। शाम होते ही गाँव में औरतें घरों में दियों को दिया सलाई दिखाती हैं। दिया सलाई क्या होती है? माचिस वगैरह होती है ना, उसी को दिया सलाई कहते हैं। सर पीटना, तीसरे में देखें सर पीटना। बेटे के चोरी के इल्ज़ाम में पकड़े जाने की खबर सुनकर बाप ने सर पीट लिया। चौथा, कलेजा शक होना। सरहद पर फौजी बेटे की शहादत की खबर सुनकर माँ का कलेजा शक हो गया। पांचवा, सुहाग लुटना। जंगों की वजह से न जाने कितनी औरतों के सुहाग लुट जाते हैं। छठा, उड़े फिरना। खालिद क्लास में टॉप करने की खबर सुनकर उड़ता फिरता रहता है। सातवां, आँखें पथरा जाना। मोटर के हादसे में अपने खानदान के चार अफराद की लाशें देखकर उसकी आँखें पथरा गईं। आठवां, पाँव तले ज़मीन खिसकना। सेठ ताराचंद ने अपनी कंपनी के शेयर के भाव के गिरने की खबर सुनी तो इसके पाँव तले की ज़मीन खिसक गई।
यहाँ पे देखिए जुमले के दर्ज ज़ैल इकसाम सबक से तलाश करके लिखिए। तो यहाँ अलिफ में है बयानिया, बा में इस्तफ़ामिया और जिम में फ़जाइया जुमले हमें यहाँ लिखने हैं। तो पहला है, मैंने माया को पत्थर के एक कूजे में मक्खन रखते देखा। ये बयानिया है। ये क्या हो रहा है, अपना जो खुद बोल रहा है ना, जो भी है वो वो खुद बोल रहा है, अपना बयान दे रहा है। तो मैंने माया को पत्थर के कूजे में मक्खन रखते देखा। फिर मैंने अपने पोते को प्यार से गोद में उठा लिया। रात को मैं थकान की वजह से बिस्तर पर लेटते ही ऊँगने लगा। यानी वो खुद अपनी बयान को जो बोलता है उसे बयानिया जुमले कहा जाता है। अब इस्तफ़ामिया में देखें, भोले तेरे मामू जी तेरी माता जी के क्या होते हैं? भोले तुम नन्ही के क्या होते हो? बाबा मामू जी अभी तक क्यों नहीं आए? तो ये क्या हो रहा है कि हम किसी से मुखातिब होकर जो बात कर रहे हैं वो इस्तफ़ामिया जुमले यहाँ पे दिए गए हैं। और यहाँ पर एक भी फ़जाइया जुमले इस सबक में नहीं है। ये देखिए सबसे जिम में आप देखिए फ़जाइया जुमले जो है वो सबक में एक भी नहीं है। तो यहाँ पर जो है बच्चों हमारे सभी सबक के जो इस सबक का था सभी सवाल जवाब मुकम्मल हुए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे और समझ में भी आ गए होंगे। तो बच्चों अगर ये अच्छा लगा हो।
Subscribe करें Urdu मीडियम चैनल को, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने Urdu मीडियम वाले दोस्तों में। और कोई डाउट्स हो तो कमेंट में आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।